कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चौबीस मार्च को राष्ट्र को संबोधित करते हुए इक्कीस दिनों के लिए पूरे देश में लॉकडाउन लागू करने की घोषणा की थी। प्रधानमंत्री की घोषणा के अनुसार मंगलवार को लॉकडाउन का अंतिम दिन है। इसी को लेकर एक बार फिर से पीएम मोदी मंगलवार को दिन के दस बजे राष्ट्र को संबोधित करेंगे, जिसमें यह स्पष्ट होगा कि कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर सरकार ने लॉकडाउन हटाने या पुनः लागू करने के लिए क्या नीति तैयार की है। प्रधानमंत्री ने अपने ट्विटर हैंडल पर इसकी जानकारी दी है। हालांकि शनिवार को मुख्यमंत्रियों के साथ हुई पीएम की video कॉन्फ्रेंसिंग के बाद से ही देश भर में लॉकडाउन आगे बढ़ाए जाने का कयास लगातार जारी है। naugachiya थाना अंतर्गत कोसी दियारा क्षेत्र में सोमवार को बीहपुर सर्किल इंस्पेक्टर एवं नदी थाना अध्यक्ष महताब आलम के नेतृत्व में कॉम्बिंग ऑपरेशन चलाया गया। किसानों की फसल सुरक्षित उन तक पहुंचे, इसको लेकर अपराधियों को पकड़ने के लिए चलाए गए इस ऑपरेशन में पुलिस ने दो अपराधियों को दबोच लिया। पकड़े गए अपराधियों की पहचान दियारा क्षेत्र के लोकमानपुर निवासी अशोक दास एवं चंदन दास के रूप में हुई है। नदी थाना अध्यक्ष महताब खान ने बताया कि दोनों अपराधियों को हिरासत में ले लिया गया है और पुलिस उनके पुराने अपराध को खंगाल रही है।
पुलिस निरीक्षक बीरपुर अंचल के नेतृत्व में आज दियारा क्षेत्र में नदी थाना दियारा क्षेत्र में कॉम्बिंग ऑपरेशन चलाया गया, जिसमें नदी थाना कांड संख्या नौ अब्लिक बीस के दो एक्यूज अशोक दास और चंदन दास को लोकमानपुर से गिरफ्तार किया गया है। दोनों को जेल भेजा जाएगा।
bhagalpur के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कोरोना पॉजिटिव मरीज विजय केजरीवाल ने जिंदगी की जंग जीतकर कोरोना वायरस को मात दे दी है। मायागंज अस्पताल में भर्ती हुए सात पॉजिटिव केस में से सभी ठीक हो गए हैं और अस्पताल ने उन्हें पिछले सप्ताह छुट्टी दे दी है। जबकि रविवार की देर शाम naugachiya के विजय केजरीवाल की लगातार दूसरी टेस्ट रिपोर्ट निगेटिव आने के बाद जे एन एम सी एच प्रबंधन ने उन्हें छुट्टी दे दी। इस दौरान डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों ने आवश्यक औपचारिकता पूरी कर ताली बजाकर विजय केजरीवाल का उत्साहवर्धन किया और विजय केजरीवाल ने स्वस्थ होने के बाद अस्पताल प्रबंधन, डॉक्टर एवं तमाम स्वास्थ्य कर्मियों द्वारा की गई नियमित रूप से सेवा की आभार प्रकट की। गौरतलब हो कि bhagalpur मायागंज अस्पताल में अब तक कुल सात मरीज कोरोना पॉजिटिव के रूप में लाए गए थे, जिसमें naugachiya निवासी विजय केजरीवाल एकमात्र मरीज bhagalpur जिले के थे, जबकि अन्य छह कोरोना पॉजिटिव अलग अलग जिले से लाए गए थे। एक ओर जहां दुनिया भर में कोरोना पॉजिटिव मरीज की मौत हो रही है, वहीं दूसरी ओर bhagalpur अस्पताल में सभी कोरोना पॉजिटिव का स्वस्थ होना एक सकारात्मक संदेश दे रहा है। डॉक्टरों ने जहां कोरोना से जंग जीतने वाले मरीजों को शुभकामनाएं दी, वहीं सभी मरीजों ने भी अस्पताल में मिले बेहतर सुविधा और वातावरण और सेवा के लिए सरकार एवं स्वास्थ्य कर्मियों को धन्यवाद दिया।
कोरोना वायरस से फैली महामारी से बचाव को लेकर कई सामाजिक संगठन की ओर से शहर में जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है और लोगों से घर से बाहर नहीं निकलने की अपील की जा रही है। इसी को लेकर सोमवार को जज्बा संकल्प संस्था की ओर से नुक्कड़ नाटक का आयोजन किया गया, जिसमें यमराज की भूमिका विजय झा गांधी और चित्रगुप्त की भूमिका मनोज पंडित ने निभाई। इस दौरान यमराज ने सड़क पर आने जाने वाले लोगों को रोककर घर से बाहर नहीं निकलने और आवश्यक कार्यों के लिए निकलने पर मास्क एवं सुरक्षा नियमों का पालन करने की सीख दी। साथ ही कोरोना वायरस को अपना दूत बताया और कहा कि यदि कोई भी व्यक्ति लॉकडाउन का पालन नहीं करेगा तो उसे यमराज का दूत अपने साथ ले जाएगा। जज्बा संकल्प की अध्यक्ष जिया गोस्वामी ने कहा कि सरकार कोरोना से बचाव के लिए कई प्रकार की योजनाएं ला रही है। इसी क्रम में कलाकारों के माध्यम से लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया गया। क्या है नाटक का उद्देश्य और यमराज ने लोगों को क्या कुछ संदेश दिया, इसको लेकर संस्था के अध्यक्ष और कलाकारों से बात की हमारे संवाददाता रविशंकर सिन्हा ने।
तो आपने देखा कि bhagalpur के तिलका मांझी चौक पर यमराज के रूप में यहाँ लॉकडाउन का पालन करवाने का प्रयास किया जा रहा है और इसके लिए कई सामाजिक संगठन भी लगातार हालांकि प्रयास कर रहे हैं जिससे कि लोग लॉकडाउन का पालन करें और उन्हें आवश्यक सामग्री उपलब्ध हो पाए। तो हम यहाँ कुछ जानेंगे कि क्या प्रयास है और इस माध्यम से क्या संदेश देना चाहते हैं। जी बताइए, क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं यही संदेश देना चाहती हूँ कि पूरा पुलिस प्रशासन परेशान है। हम पब्लिक पढ़े लिखे हैं, हम लोग खुद से अपनी सुरक्षा की, भविष्य की कामना करना चाहिए कि मैं क्यों बाहर बेवजह जा रहा हूँ। कल लॉकडाउन का चौदहवां डे है, लेकिन स्थिति अभी अच्छी नहीं है। मैं सबसे अपील यही करना चाहती हूँ, जिस तरह हम लोग पंद्रह दिन निकाले हैं, आगे भी सरकार के मदद करने के लिए आगे भी हम लोग मास्क लगाएं, सैनिटाइज कराएं, हाथ बार बार धोएं और हम लोग एक अच्छे नागरिक होने का परिमाण दें।
तो यहाँ पर हैं चित्रगुप्त बने हुए और हम उनसे जानेंगे कि क्या उनकी पहल है और क्या प्रयास है उनका। जी बताइए।
यमराज जी के निर्देश पर हम ऐसे लोगों का नाम लिखते हैं जो मास्क नहीं लगाए रहते हैं, जो सोशल डिस्टेंस मेंटेन नहीं करते हैं, जो अपने हाथों को सही से नहीं धोते हैं और बिना वजह वो इधर उधर घूमते हैं। तो यमराज जी का दूत कोरोना पूरे संसार में महामारी बन के टूट पड़ा है। हम उसी यमराज का निर्देश पालन करते हैं और जो प्रशासन को साथ नहीं देते हैं, पुलिस प्रशासन के द्वारा निर्देश का उल्लंघन करते हैं, यमराज उसका नाम लिखवाते हैं और मैं चित्रगुप्त उनका नाम लिखता हूं और कोरोना से वो ग्रसित हो जाते हैं।
तो आपने देखा, हम यहाँ पर जो यमराज बने हुए हैं, यमराज की भूमिका में जो है हम उनसे भी बात करेंगे और उनसे भी जानेंगे कि यमराज बन के वो क्या संदेश देना चाहते हैं और क्या उनकी पहल है। जी, क्या पहल है और क्या संदेश देना चाहते हैं?
हम यमराज के रूप में लोगों को यह बताने आए हैं कि जिस तरह यमराज किसी के पास आता है और उसकी प्राण को लेकर चला जाता है, तो हमारा ही भेजा हुआ दूत कोरोना है। लोगों को यह बताए कि आप हमसे डरिए और जो मेरा कोरोना है वो मेरा ही आदमी है, आप उससे डरिए। उससे आप तभी बच पाएंगे जब आप सरकार के द्वारा निर्देशों का पालन करें, डॉक्टर के बताए रास्तों पर चलें, पुलिस प्रशासन जो बता रही है आप उसको फॉलो करें। कम से कम एक मीटर का दूरी, सामाजिक दूरी बनाए रखिए, बराबर हाथ धोते रहिए जैसा डॉक्टर साहब लोग बोलते हैं। और दुकानदारों से भी हमने निवेदन किया है कि जो बिना मास्क लगाकर आ रहा है उसको आप सामान मत दीजिए।
सभी जान रहे हैं कि हजारों की संख्या में, लाखों की संख्या में हालांकि अब लोग की मौत हो चुकी है इसके कारण, जिसके कारण लोग परेशान हैं। लेकिन सरकार द्वारा अपील के बावजूद कई लोग ऐसे हैं जो सरकार के आदेश, पुलिस प्रशासन के आदेश के बावजूद जो है सड़कों पर आ रहे हैं। तो इसको देखते हुए अब सामाजिक संगठन ने अलग अलग नाटक के माध्यम से यह लोगों को जागरूक करने का कोशिश किया है, जिससे कि लोग घरों के अंदर रहें और हम सभी अपना जीवन सुरक्षित कर सकें। और SILK TV भी आप सबों से अपील करती है कि कोरोना जैसी महामारी से लड़ने में हम सभी एकजुट होकर के सरकार के निर्देशों का पालन करें। पुलिस प्रशासन और स्वास्थ्य कर्मियों के द्वारा जो लगातार अभी प्रयास किया जा रहा है उसको सहयोग करें, जिससे कि समूल इसका नाश हो पाए। और कैमरा पर्सन सुमित कुमार के साथ Ravishankar Sinha, silk TV bhagalpur.
Lockdown के दौरान अनावश्यक रूप से घरों से बाहर निकलने वालों के खिलाफ bhagalpur पुलिस काफी सख्त हो गई है। एस एस पी आशीष भारती के निर्देश पर जिले के विभिन्न थाना क्षेत्रों में सघन तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। इस दौरान बिना किसी कार्य के मोटरसाइकिल पर घूमने वालों की पुलिस जमकर क्लास लगा रही है। सोमवार को इसाकचक पुलिस ने भोलानाथ पुल के समीप तलाशी अभियान चलाया। थानाध्यक्ष संजय कुमार सुधांशु ने कई बाइक चालकों से बाहर निकलने का कारण पूछा, जहां सही जवाब नहीं मिलने पर बाइक चालकों को फटकार लगाई गई और घरों में रहने की सख्त हिदायत दी गई। थानाध्यक्ष ने कहा कि कोरोना को हराने के लिए लोगों को घरों में सुरक्षित रहकर पुलिस प्रशासन का सहयोग करना चाहिए। वहीं थानाध्यक्ष ने कहा कि कुछ पढ़े लिखे लोग भी जानबूझकर घरों से बाहर निकल रहे हैं, जिस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा तिलकामांझी चौक पर भी काफी संख्या में पुलिस के जवानों ने लॉकडाउन का उल्लंघन करने वालों पर जुर्माना लगाया। तिलकामांझी चौक पर चलाए गए वाहन चेकिंग अभियान का जायजा लिया हमारे संवाददाता रविशंकर सिन्हा ने।
हमें bhagalpur के तिलका मांझी चौक पर मौजूद हैं और यहाँ पर आज सुबह से ही लगातार ट्रैफिक पुलिस की ओर से लगातार चेकिंग की जा रही है और ये सरकार की सख्त हिदायत दी गई है कि कोरोना से लड़ने के लिए जो इसके लगातार आंकड़े बढ़ रहे हैं, इसको देखते हुए इससे बचना आवश्यक है। इसके बचाव के लिए कई सख्त दिशा निर्देश दिए गए और हम इसको लेकर के जानेंगे ट्रैफिक इंस्पेक्टर से कि क्या कुछ तैयारी और क्या कुछ दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं। जी, क्या दिशा निर्देश दिया जा रहा है लोगों को?
यातायात नियम का जो उल्लंघन में है उनको हम लोग यातायात नियम के तहत उनको हम फाइन कर रहे हैं, जो हेलमेट लगा के नहीं चल रहे हैं और डबल एक बाइक पर दो लोग नहीं चलना है, उनको हम लोग समझा रहे हैं भी कि आप लोग नहीं चलें और फाइन भी करेंगे उसको हम लोग। एम वी एक्ट के तहत नियम का उल्लंघन का पालन नहीं कर रहे हैं तो उनको हम लोग फाइन कर रहे हैं। और वैसे जो दवा लेने या कोई ज़रूरी सामान लेने के लिए जा रहे हैं उनका हम लोग पुर्जा देख रहे हैं, हम लोग उनको पेशेंट वगैरह को छोड़ रहे हैं।
तो यहाँ पर ये इनका साफ कहना है कि जो अनावश्यक रूप से निकल रहे हैं उन्हें सख्त हिदायत दी जा रही है और उससे जुर्माना भी किया जा रहा है। डबल लोडिंग वाले को भी बिल्कुल रोका जा रहा है। हालांकि ये साथ यह भी है कि जो भी इमरजेंसी सेवा है, जो किसी आवश्यक कार्य से जा रहे हैं और उससे उसे संबंधित कागजात दिखाते हैं तो उन्हें उस पर छूट दी जा रही है। साथ ही हालांकि इसके बावजूद लोगों को ये हिदायत दी जा रही है कि वो घर से बाहर ना निकले, जिससे कोरोना इस महामारी से लड़ने के लिए जो एक प्रयास शुरू किया गया है उसमें सफलता मिले और इससे लड़ा जा सके। और हम इसको साथ ही यहाँ पर जितने भी महिला या पुरुष जो भी पुलिसकर्मी हैं वो लगातार अपनी ड्यूटी में मुस्तैद हैं और लगातार अपने कार्यों में लगे हुए हैं और सरकार इसको लेकर के बिल्कुल <clears throat> सख्ती से बरतने के मूड में है और इसके साथ ही लगातार कई सख्त कदम उठाए जा रहे हैं। हालांकि bhagalpur में फिलहाल कोई पॉजिटिव केस नहीं है, लेकिन एहतियातन और लगातार देश में बढ़ते आंकड़े को देखते हुए ऐसा कदम उठाया गया है जो लगातार अगले लॉकडाउन जब तक रहना है तब तक ये जारी रहेगा। कैमरा पर्सन सलमान अनवर के साथ Ravishankar Sinha, silk TV, Bhagalpur.
Police जिला naugachiya में कोरोना संक्रमित एक मरीज मिलने के बाद पूरे इलाके को सील कर दिया गया है। साथ ही अनुमंडल प्रशासन द्वारा लगातार जागरूकता अभियान चलाकर लोगों से अपने घरों में रहने की अपील की जा रही है। इसके बावजूद भी लोग सोशल डिस्टेंसिंग का जमकर उल्लंघन कर रहे हैं। सोमवार को लॉकडाउन के बीसवें दिन मकंदपुर चौक स्थित बिहार क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के बाहर रुपए निकालने के लिए सैकड़ों महिलाओं की भीड़ जुटी रही। इस दौरान ना तो लोगों ने मास्क का प्रयोग किया और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा। वहीं मौजूद सिपाही से जब सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराने की बात कही गई तो उन्होंने कहा कि उन्हें कुछ नहीं पता है। पूरे मामले को लेकर बैंक मैनेजर लेखा कुमारी से बात की गई तो उन्होंने कहा कि महिला पुलिसकर्मी नहीं मिलने के कारण काफी परेशानी हो रही है। इधर jagdishpur थाना क्षेत्र के बैजानी स्थित यूको बैंक के बाहर रुपए निकालने के लिए ग्रामीणों की भीड़ जुटी रही। हालांकि ग्रामीणों द्वारा पुलिस को जानकारी दी गई, लेकिन मौके पर पहुंची पुलिस भी भीड़ हटाने में नाकाम रही। कोरोना वायरस के संक्रमण को लेकर लगातार अभियान चलाया जा रहा है, उसके बाद भी लोग जागरूक नहीं हो रहे हैं। ऐसे में संक्रमण का खतरा काफी बढ़ जाता है। इसके लिए सभी लोगों को जागरूक होना होगा, तभी हम कोरोना को जड़ से समाप्त करने में सफल होंगे।
लॉकडाउन के कारण देश के विभिन्न राज्यों एवं जिलों में लाखों लोग जहां रोजगार से वंचित हो गए हैं, वहीं छात्रों के साथ भी कई समस्याएं खड़ी हो गई है। ताजा मामला bhagalpur में चल रहे निःशुल्क आशीर्वाद क्लास की है, जहां गरीब एवं मेधावी छात्रों को निःशुल्क तैयारी कराई जाती है, लेकिन लॉकडाउन होने के कारण क्लास बंद हो गई है और बिहार झारखंड के अलग अलग जिले से आए कई छात्र अपने घर वापस नहीं जा सके। ऐसे में इन छात्रों के समक्ष भोजन की समस्या उत्पन्न हो गई है। इसकी जानकारी जब नगर निगम वार्ड नंबर अड़तालीस की पार्षद कुमारी कल्पना को मिली तो उन्होंने सामाजिक कार्यकर्ता जदयू के पूर्व महानगर अध्यक्ष सुड्डू साई को इसकी जानकारी दी। सुड्डू साई ने अविलंब सभी छात्रों को मदद देने का आश्वासन दिया। इसी को लेकर सोमवार को Banka, पूर्णिया, गोड्डा एवं साहेबगंज के कुछ छात्रों को अपने साथ लेकर पार्षद कुमारी कल्पना सुड्डू साई के आवास पर पहुंची, जहां सुड्डू साई समेत उनके कई सहयोगियों ने छात्रों के बीच खाद्य सामग्री का वितरण किया। इस मौके पर सिकंदर मंडल, विकास कुमार, लालू समेत कई लोग मौजूद थे।
हम लोग सर देखिए, यहीं हम लोग स्टूडेंट है, कंपटीशन की तैयारी करते हैं bhagalpur में रह के। तो जैसे ही इक्कीस तारीख को घोष चौबीस तारीख को प्रधानमंत्री का घोषणा हुआ लॉकडाउन का, तो हम लोग यहीं रुक गए। तो रूम पे राशन वासन का ख़त्म हो गया था। तो ये अच्छी बात है जो कि हमारे सोशल एक्टिविस्ट जो है हमको हम लोग को बोले कि चलिए वहाँ पर जो है आप लोग को राशन पानी एक महीने का जो भी <laughs> दिया जाएगा।
कहाँ के रहने वाले हैं आप?
हम लोग Banka के रहने वाले हैं, इसमें Banka के, पूर्णिया के हैं और और जहाँ भी हो, लेकिन Banka पूर्णिया यही है।
अच्छा,
हम लोग हम हाँ घर नहीं जा पाए, सब चीज़ बस है, ट्रेन है, टोटल चीज़ बंद बंद हो गया।
घर नहीं जा पाए उसके कारण।
यहाँ पहले हमको पासी टोला के पास एक बनारसी लॉज है, वहाँ पर से एक स्टूडेंट गए कि हम लोग कल पेपर में दिए थे, हमको पता नहीं था, तो आज पेपर के माध्यम से मतलब उनको पत्रकार बताया कि आप अपने वार्ड के पार्षद से जाके मिलिए। तो हम बोले क्या दिक्कत है, तो हम लोग लॉकडाउन में फंस गए हैं, तो हम लोग को खाना पीना चाहिए। तो हम कहे ठीक है, कितने आदमी ने, तो वो लोग बताए सात आदमी ने। फिर एक और मेरे घर के बगल में ही रह रहे थे, तो हमको याद आया यहाँ भी है, तो उनको बुला के हाल चाल पूछे कि आप लोग का क्या दिक्कत है, चल रहा सब चीज़, तो नहीं हम लोग को भी दिक्कत है, हम शर्म से आपको नहीं बता रहे थे। तो हम बोले कि और इतना इतना आदमी को हम अकेले मतलब दे नहीं सकते हैं, घर से और भी तो बांट रहे हैं। तो हम विकास जी जो हैं उनसे बात किए, तो बोले क्या कि अच्छा चलिए हम सिद्धू भैया से बात करते हैं तो आपका प्रॉब्लम हम दूर कर देंगे। तो फिर हमको फ़ोन से बात करके बताए कि सिद्धू भैया बोले कि welcome है, मैडम को बोलो आके, और कोई भी भूखा नहीं सोए, जो भी और है लॉज में उसको खोज खोज के अनाज दिया जाएगा। निगम द्वारा हम लोग को कुछ नहीं मिला है, हम सारे पार्षद अपंग जैसा महसूस कर रहे हैं, क्योंकि मेरा तो हर चीज़ मालिक मुखिया सारा निगम में है, गांव का वार्ड का मुखिया पार्षद है, लेकिन पार्षद का मुखिया तो नगर निगम में बैठे हैं, जो कि आराम से नींद से सो रहे हैं। लॉकडाउन मिलवे किया है, चौबीस घंटा आराम से सो रहे हैं।
लॉकडाउन के बाद भी अपराधी गोलीबारी की घटना को अंजाम दे रहे हैं। पुलिस की सख्ती के बावजूद सोमवार को Banka के कटोरिया में हथियारबंद बदमाशों ने सी एस पी संचालक को गोली मारकर एक लाख रुपए लूटकर फरार हो गया। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि करझौसा स्थित स्टेट बैंक से एक लाख रुपए की निकासी कर सी एस पी संचालक का भतीजा मनीष चौधरी अपने दोस्त के साथ ग्राहक सेवा केंद्र जा रहा था। इसी दौरान पहले से घात लगाए बदमाशों ने तिलवारी गांव के समीप हथियार का भय दिखाकर रुपए छीनने का प्रयास किया। वहीं विरोध करने पर अपराधियों ने मनीष एवं उसके दोस्त को गोली मार दी। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है। bhagalpur गोराडी थाना क्षेत्र के भड़ोखर गांव में होली के दिन गाना बजाने को लेकर हुए विवाद में गांव के विष्णुदेव मंडल की अपराधियों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी, जिसके बाद से ही गांव में तनाव उत्पन्न हो गया था। मौके की नजाकत को देखते हुए भड़ोखर गांव में पुलिस कैंप भी खोला गया। उसके बावजूद बदमाश ग्रामीणों के घर पर पथराव कर रहे हैं। पथराव की घटना को रोकने के लिए रविवार को jagdishpur थाना परिसर में शांति समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता विधि व्यवस्था डी एस पी निसार अहमद ने की। इस दौरान डी एस पी ने दोनों पक्षों के लोगों से गांव में शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील की। डी एस पी ने सद्भाव बिगाड़ने वाले असामाजिक तत्वों की पहचान कर कड़ी कार्रवाई करने की बात कही। मौके पर थानाध्यक्ष संजय कुमार सत्यार्थी, विनोद यादव, हरिहर तिवारी, मौलवी वसीर समेत कई लोग मौजूद थे। लॉकडाउन के दौरान कोई भी परिवार भूखा न सोए, इसको लेकर लगातार पुलिसकर्मियों द्वारा खाद्यान्न सामग्रियों का वितरण किया जा रहा है। सोमवार को jagdishpur थानाध्यक्ष अपनी पूरी पुलिस टीम के साथ क्षेत्र के विभिन्न इलाकों में गए और जरूरतमंद परिवार एवं असहाय लोगों को राहत सामग्री उपलब्ध कराया। थानाध्यक्ष ने सभी लोगों को धैर्य बनाए रखने और एक दूसरे से दूरी बनाकर रहने के लिए जागरूक किया। थानाध्यक्ष ने कहा कि लॉकडाउन के दौरान कई ऐसे परिवार हैं जिनके समक्ष रोजी रोटी की समस्या उत्पन्न हो गई है, जिसको देखते हुए जरूरतमंद लोगों के बीच राशन बांटा गया। साथ ही उन्होंने समृद्ध लोगों से भी आगे आकर जरूरतमंद लोगों की मदद करने की बात कही। बिहार प्रादेशिक मारवाड़ी सम्मेलन की ओर से लॉकडाउन को लेकर शहर के विभिन्न जगहों पर रेडी टू ईट पैकेट का वितरण किया जा रहा है। कोरोना वायरस के कारण किए गए लॉकडाउन के दौरान कोई भी भूखा न सोए, इस सोच के साथ सम्मेलन की ओर से यह अभियान चलाया जा रहा है। सोमवार को बरारी में एक सौ जरूरतमंद महिलाओं का चयन कर खाद्य सामग्रियों का वितरण किया गया। इस कार्य में संस्था के सदस्यों ने भी अपनी सहभागिता निभाई और खाद्य सामग्रियों के वितरण के साथ लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के बारे में जागरूक किया। रवि प्रकाश बुधिया ने कहा कि काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनके पास खाद्य सामग्री उपलब्ध नहीं है और ऐसे लोगों की सूची बनाकर हम राहत सामग्री उन तक पहुंचाएंगे। इस मौके पर शिव अग्रवाल, पूर्व मेयर दीपक भुवानिया, अनिल खेतान, प्रभात केजरीवाल, श्रवण बाजोरिया एवं रंजीत झुंझुनवाला समेत कई लोग मौजूद थे।
कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए लगाए गए लॉकडाउन का पूरी तरह पालन हो, इसको लेकर bhagalpur पुलिस काफी सक्रिय नजर आ रही है। सोमवार को इसाकचक थाना अध्यक्ष संजय कुमार सुधांशु के नेतृत्व में जागरूकता अभियान चलाया गया। थानाध्यक्ष ने बताया कि सरकार द्वारा लागू लॉकडाउन का पूर्णतः पालन हो एवं लोग सोशल डिस्टेंसिंग की महत्व को समझे, इसीलिए जागरूकता अभियान चलाया गया। वहीं इस अभियान से खुश भाजपा नगर मंत्री सुनिधि मिश्रा एवं विजय मित्र मंडल ने जागरूकता अभियान की खूब सराहना की और थानाध्यक्ष संजय कुमार सुधांशु को धन्यवाद ज्ञापन भी सौंपा। मौके पर सुनिधि मिश्रा ने कहा कि पुलिसकर्मी फ्रंटलाइन पर रहकर हमारी सुरक्षा करते हैं, आम जनता को भी लॉकडाउन का पूरी तरह पालन कर प्रशासन का सहयोग करना चाहिए।
राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा जी और हमारे प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल जी के आह्वान पे जो हमारे कोरोना योद्धाओं को मैं बहुत बार बार धन्यवाद करती हूँ। इसमें इसाकचक थाना का अहम रोल है, क्योंकि मैं एरिया अपने एरिया में कई बार बहुत सारे लोग मेरे पास आए बहुत सारे प्रॉब्लम्स को लेकर, तो मैंने सर को आवेदन दिया और यहाँ पे आके मैं उनकी समस्याओं को रखी हूँ। तो इसाकचक थाना के सारे पुलिस डिपार्टमेंट को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। इन लोगों का बहुत सराहनीय काम है।